जब एक गर्भवती महिला शिशु को जन्म देती है तो उसे पुरुष की 20 हड्डियां टूटने बराबर दर्द सहना पड़ता है। यदि आपका दोस्त या सगा संबंधी अधिकांश समय नाखून चबाता दिखे तो समझ जाएं उसे पारिवारिक चिंता सता रही है। जब कोई व्यक्ति सच बोलता है तो वह हाथ ज्यादा हिलाता है, वहीं यदि कोई झूठ बोलता है तो वह बिल्कुल गतिविधि नहीं करता है। यदि आपको या किसी मित्र को आवश्यकता से अधिक हंसी आ रही है तो उसके हाथों पर चिमटी कांटे हंसी बंद हो जाएगी। हमारे हाथ की सबसे ज्यादा संवेदनशील उंगली अंगूठे के बाद वाली उंगली होती है। मनुष्य के होंठ की त्वचा तीन से चार परतों से मिलकर बनी होती है, जिसके कारण होंठों का रंग गुलाबी या लाल दिखता है। यदि किसी की लंबाई कम है तो इसके शत प्रतिशत चांस होते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान उसकी मां ने अधिक चिंता की होगी। मनोविज्ञान तथ्य में तर्क दिया गया है कि यदि कोई व्यक्ति जरा सी बात पर आवेश में आ जाए तो समझ जाएं कि वह अपना प्यार जताना चाहता है। बुद्धिमान लोगों को सामान्य बुद्धि वाले लोगों की तुलना में जल्दी क्रोध आता है। यदि कोई व्यक्ति हमें अनदेखा करता है तो हमारे शरीर में वह रसायन बनता है जैसा घाव या चोट लगने पर बनता है। यदि आपको अधिक नींद आ रही है तो समझ जाएं आपको गहरी चिंता सता रही है। अगर किसी व्यक्ति को 12 दिनों तक पैरों के बल चलाया ना जाए तो इससे उसकी मौत हो सकती है। जो लोग नॉनवेज खाना पसंद करते हैं वह अपनी पूरी जिंदगी में लगभग सात हजार से ज्यादा जानवरों को खा चुके होते हैं। पुरुष अपने जीवन काल के छह माह का समय दाढ़ी बनाने में उपयोग करते हैं। एक शोध में तर्क है कि इंसान को ठंड के समय डरावने सपने आते हैं। यदि आपको छह घंटे से कम समय की नींद आती है तो इसका मतलब है कि आप अपना ज्यादातर समय कंप्यूटर या मोबाइल पर बीता रहे हैं। कंप्यूटर से निकलने वाली रेडिएशन के कारण अक्सर सर में दर्द और नींद कम आने की समस्या होती है। आवश्यकता से अधिक भोजन करने वाले व्यक्तियों की सोचने और समझने की क्षमता कम हो जाती है। दुनिया में अधिकांश लोग सबसे पहले पेन खरीदने के बाद अपना नाम लिखते हैं। यदि दिन में सोते समय सपना आए तो यह फलदायी होता है। इससे रचनात्मक शक्ति और मनोविकास में।
में बढ़ोतरी होती है। एक रोचक शोध यह भी है कि यदि प्याज काटते समय चिंगम चबाते हैं तो आपकी आंखों में आंसू नहीं आते हैं। एक सामान्य व्यक्ति अपने पूरे जीवन में लगभग 30 से 35 वर्ष भोजन करने में बिताता है। इंसान की आंख की आईब्रो में 550 बाल होते हैं। हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी को स्टेपिज कहते हैं। इंसान के शरीर की त्वचा पूरे जीवन में।
लगभग 800 से 900 बार रंग बदलती है। इसका मुख्य कारण है कि टेंशन के कारण शरीर में रक्त का थक्का जम जाना। एक शोध के मुताबिक ऐसा माना जाता है कि थकान के बाद लोग ईमानदार हो जाते हैं। मनुष्य का शरीर सबसे कमजोर रात के तीन हड्डी से चार जट के बीच होता है। ज्यादातर लोगों की मृत्यु नींद में इसी समय पर होती है। यदि आप जरूरत से ज्यादा सोते हैं तो आपका मन ज्यादा सोने के लिए प्रेरित करता है।
जो व्यक्ति खुद अकेला होता है, वह दूसरे व्यक्तियों का अकेलापन अच्छी तरह से देख सकता है। एक मनुष्य अपने पूरे जीवन में लगभग दो पॉइंट पचास लाख बार जम्भाई, यानी उबासी लेता है। यदि कोई व्यक्ति पूरी रात जागता है तो इससे उसकी एक सौ कैलोरी नष्ट हो जाती है। एक मनुष्य अपने जीवन के 25 साल सोने में गुजार देता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इंसान के शरीर में इतनी गर्मी होती है कि आधे घंटे में पानी उबाल सकता है। जब हम कोई तेज आवाज सुनते हैं तो इससे हमारी आंखों की पुतली चौड़ी हो जाती है। हम सभी खाने वाली चीजों का स्वाद अपने लार से पता लगाते हैं। लार के बिना किसी भी पदार्थ का स्वाद लेना नाम नामुमकिन है। यदि आप धूम्रपान करते हैं तो एक सिगरेट आपके जीवन के 11 मिनट कम कर देती है। एक साल में इंसान का दिल करीब चार करोड़ बीस लाख से ज्यादा बार धड़कता है। मनुष्य का शरीर धड़ से अलग हो जाने के बाद भी वह 20 सेकंड तक जिंदा रहता है। शिशु के जन्म के 10 मिनट बाद ही उसका दिमाग इतना ज्यादा विकसित हो जाता है कि वह समझ सकता है आवाज कहां से आ रही है। मनुष्य के दिल का औसत वजन दो सौ उनचास पॉइंट छह ग्राम होता है। एक स्वस्थ मनुष्य के दिमाग में इतनी ज्यादा ऊर्जा होती है कि एक 40 वॉट के बल्ब 24 घंटे तक जलाया जा सकता है। आमतौर पर बच्चे जब सात साल की उम्र तक आते हैं तो वह झूठ बोलना सीख जाते हैं। एक शोध में पाया गया है कि शनिवार की रात को लोग सबसे ज्यादा खुश होते हैं। जो लोग भीड़ को देखकर अपनी जेब में हाथ डाल लेते हैं, उन लोगों का स्वभाव थोड़ा शर्मीला होता है। यदि कोई इंसान छोटी-छोटी बातों पर नाराज हो जाता है तो इसका मतलब है वह एक कोमल हृदय का व्यक्ति है। जब एक मनुष्य का जन्म होता है तो उसके शरीर में 306 हड्डियां होती हैं, लेकिन जैसे-जैसे यह जवानी में आता है तो यह हड्डियां आपस में जुड़ जाती हैं। इसका कारण है कि कुछ हड्डियां आपस में जुड़ जाती हैं। यदि आपके मस्तिष्क में नकारात्मक विचार चलते हैं तो आप उन विचारों को एक कागज पर लिखकर कूड़ेदान में फेंक सकते हैं। इससे आपको अच्छा लगेगा। इससे आपका मन हल्का हो जाएगा। एक शोध में पाया गया है कि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा बच्चे अगस्त माह में पैदा होते हैं। पूरी दुनिया में लगभग 11% लोग बाएं हाथ का इस्तेमाल लिखने के लिए करते हैं। जो लोग कम नींद लेते हैं, उनके शरीर में कॉर्टिसोल नाम का हार्मोन बनना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से breast cancer, high blood pressure, heart attack और स्ट्रोक जैसी बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं। एक पुरुष अपने जीवन का एक साल महिलाओं को घूरने में ही निकाल देता है। महिलाएं अपने पूरे जीवन के चार साल मासिक धर्म में गुजार देती हैं।